बिहार के बेगूसराय के छात्रों के पास एक अनूठी कला है, जिससे हो सकता है आप अभी तक अनजान हो, लेकिन आज हम आपको उसी कला से रूबरू कराएंगे। यूं तो जब भी बात हम छात्रों की कला की करते हैं तो मन में यही सोच आती होगी कि हो सकता है ये पढ़ने में बड़ा तेज होगा, या तो फिर पढ़ाई के साथ साथ खेल कूद या फिर किसी अन्य कला में इसकी रुचि होगी। लेकिन आज हम आपको ऐसे छात्रों के खासियत से रूबरू कराने जा रहे हैं जो कि हाथों में पेन नहीं बल्कि नकली पिस्तौल के जरिए गुंडागर्दी करते हैं और अपने सभी शौकों को पूरा भी करते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। बेगूसराय के दो छात्रों ने नकली पिस्तौल दिखाकर लूट के मामले को अंजाम दिया है और अपना अनोखा हुनर दिखाया है। दोनों लड़के ग्रेजुएशन के छात्र बताए जा रहे हैं जो कि इस पूरे मामले में शामिल हैं। दोनों ने पहले तो Flipkart से ये नकली पिस्तौल मंगाया और उसके बाद लोगों को पिस्तौल दिखाकर लूटने की कोशिश की, जिसकी खबर मिलते ही पुलिस ने जांच शुरू कर दी और जांच में पहली बार इन दोनों बदमाशों द्वारा इनके घर से 40 किलोमीटर की दूरी पर लूट का मामला सामने आया। Flipkart से खरीदे पिस्तल नुमा लाइटर यानी कि पिस्तौल जैसा दिखने वाला लाइटर का भय दिखाकर सभी बाइक तो कभी पर्स व मोबाइल लूटने का मामला बिहार के बेगूसराय का है। बता दें, शाम लाखों ओपी क्षेत्र के इनियार व पसनल्ला ढाला के बीच घटी ये घटना का खुलासा करते हुए एसपी योगेंद्र कुमार ने बताया है कि सदर डीएसपी अमित कुमार के नेतृत्व में गठित टीम ने तकनीकी सहयोग व मैनुअल सूचना के आधार पर भगवानपुर थाना क्षेत्र के तेयाए रघुनंदनपुर निवासी प्रियांशु कुमार और एक नाबालिग छात्र को गिरफ्तार किया है। एसपी योगेंद्र कुमार की माने तो पुलिस ने गिरफ्तार युवक के पास से लूटी गई बाइक, मोबाइल और घटना में इस्तेमाल की गई बाइक भी बरामद कर ली है। पूछताछ के दौरान लूट में प्रयुक्त पिस्टल और संबंध में पूछे जाने पर बताया गया है कि उन्होंने Flipkart से पिस्टल नुमा लाइटर खरीदी थी। बाइक लूट में नकली पिस्टल का प्रयोग किया गया था। पुलिस ने पिस्टल नुमा लाइटर भी लड़कों के पास से अब जब्त कर लिया है। पुलिसिया पूछताछ के दौरान प्रियांशु ने बताया है कि वो आईटीआई के छात्र हैं तो वहीं दूसरा ग्रेजुएशन की तैयारी कर रहा है। दोनों छात्रों के द्वारा नकली पिस्टल के बल पर ये लूट की घटना को अंजाम देने का खुलासा होने पर पुलिस भी चौंक गई। पुलिस ने गिरफ्तार युवक के घर वालों को बुलाकर दोनों के अपराध के मामले में उन दोनों को बताया और उन दोनों के परिवारों से भी बातचीत। तो जिस तरीके से ये दोनों छात्रों ने अपना हुनर दिखाया है, इससे तो यही लगता है कि बिहार या तो आपराधिक मामले में आगे बढ़ने की तैयारी कर रहा है, क्योंकि ऐसी उम्र में जहां बच्चे पढ़ाई लिखाई के शौकीन होने चाहिए, वहां ये दोनों बच्चे बाइक के शौकीन बन लूट के मामलों को अंजाम देने में लगे हुए थे। या फिर बिहार के प्रशासन अलर्ट नहीं है, जिसकी वजह से उनके ही क्षेत्र में ऐसी घटनाएं हो जा रही हैं और उन्हें खबर तक नहीं। जी हां, जब पूरे मामले की शिकायत थाने में की जा रही है, तब जाकर पुलिस को इस मामले के बारे में जानकारी मिल रही है। भले ही इस पूरे मामले की शिकायत के बाद पुलिस चौकन्ना हुई, मामले को गहराई से देखते हुए दोनों छात्रों को धर दबोचा और लुटी हुई सभी सामानों को भी जब्त कर लिया। लेकिन बात सिर्फ इन दोनों बदमाशों की नहीं है, बल्कि किस तरीके से आपराधिक मामलों में वृद्धि हो रही है इसकी है। सिर्फ इसी मामले को नहीं, बिहार के कोने-कोने में हो रहे अपराधों पे कड़ी नजर रखने की जरूरत है और कड़े फैसले लेकर ऐसी गुंडागर्दी को रोकने की भी आवश्यकता है। आपका इस पूरे मामले पे क्या कहना है और किस तरीके से बढ़ते हुए अपराधों को आप देखते हैं और क्या इसमें सिर्फ बच्चों का हाथ है या फिर परिवार भी जिम्मेवार है, या अगर सरकार के द्वारा कोई बड़े नियम लाए जाए या पैनी निगाहें रखी जाए तो हो सकता है ऐसे कारनामे करने से पहले लोग थोड़ा सहमे हुए नजर आए। आपकी क्या राय है हमें जरूर बताएं। तब तक के लिए धन्यवाद।